जी हाँ फ्रेंड्स, आजकल के इस टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में एक ईमेल एड्रेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। चाहे उस ईमेल एड्रेस के थ्रू आपको अपना एंड्रॉयड फ़ोन रन करना हो, चाहे किसी जॉब के लिए अप्लाई करना हो, या फिर ऑनलाइन कोई अकाउंट क्रिएट करना हो, हर जगह आपको ईमेल कम्युनिकेशन के लिए ईमेल एड्रेस एंटर करना होता है। और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप किस तरह से बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल को यूज कर कर एक ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं। So let's start a video. So friends, as usual हम आ चुके हैं सबसे पहले अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, और मोबाइल में सबसे पहले आपको ओपन करना है कोई भी इंटरनेट ब्राउजर। मोबाइल में जैसे ही आप इंटरनेट ब्राउजर ओपन करेंगे तो नीचे आपके पास ऑप्शन आता है search and type web address का। यहाँ पर आपको टाइप करना है Create Gmail Account. Google search के अंदर जैसे ही आप टाइप करते हैं Create Gmail Account और सर्च करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरह के ऑप्शन आएंगे। आपको इसको स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे आपके पास एक ऑप्शन आता है H T T P S slash accounts dot Google dot com और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आता है क्रिएट योर गूगल अकाउंट। आपको इस पर क्लिक करना है। क्रिएट योर जीमेल अकाउंट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा गूगल का, और यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपके पास आता है फर्स्ट नेम और लास्ट नेम का। यहाँ पर आपको अपने जीमेल अकाउंट के लिए जो भी आपका रियल फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है वो एंटर करना है। सो, फटाफट से यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करते हैं। जैसे ही आप एप्लीकेशन के अंदर में अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करते हैं तो जीमेल एप्लीकेशन की तरफ से आपको नीचे एक रिकमेंडेड अवेलेबल यूजर नेम मिल जाता है जिसको आप यूज कर सकते हैं अपने अकाउंट बनाने के लिए। अगर आपको यहाँ पर ये वाला यूजर नेम नहीं चाहिए तो आप मैनुअली जो यूजर नेम आप यहाँ पर एंटर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, बट वो नेम यहाँ पर अवेलेबल होना चाहिए। सो, यहाँ पर मैनुअली हमने एक यूजर नेम एंटर किया था अपने ईमेल एड्रेस के लिए और नीचे हमें एरर शो कर रहा है this user name is already taken, try again. हमको कुछ और ट्राई करना पड़ेगा या इस यूजर नेम के साथ कुछ और कॉम्बिनेशन सेट करने पड़ेंगे। सो अगेन हमने एक नया यूजर नेम यहाँ पर एंटर किया है online Adda zero zero seven at the rate Gmail dot com. Check करते हैं वेदर ये अवेलेबल है या नहीं, और ये यूजर नेम भी ऑलरेडी किसी ने ले रखा है, आप देख सकते हैं। ऑनलाइन अड्डा जीरो जीरो सेवन अवेलेबल नहीं था, वो ऑलरेडी कोई पर्सन ले चुका था, तो हमने इसमें कुछ चेंजेस किए हैं। ऑनलाइन अड्डा वन नाइन एट थ्री कर दिया है और ये यूज़र नेम यहाँ पर अवेलेबल है और हमें मिल गया है। इसी तरह से आपको अपने लिए डिफरेंट यूज़र नेम सर्च करने हैं, जो भी अवेलेबल आपको मिलता है, आपको पसंद आता है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अपने यूज़र नेम बनाते समय आप वर्ड्स के अलावा यहाँ पर नंबर भी यूज कर सकते हैं, बट स्पेशल कैरेक्टर यूज नहीं कर सकते।
इसके बाद नीचे आपके पास ऑप्शन आता है पासवर्ड का। नीचे यहाँ पर आपको अपने ईमेल एड्रेस के लिए पासवर्ड सेट करना है और जो भी पासवर्ड आप यहाँ पर सेट करेंगे वो पासवर्ड एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए और वो पासवर्ड आपको हमेशा याद होना चाहिए। सो, फटाफट से अपने यूज़र नेम के लिए यहाँ पर एक पासवर्ड सेट करते हैं। सो, अपने अकाउंट के लिए पासवर्ड हमने यहाँ पर सेट कर दिया है। सो, जो भी पासवर्ड आपने अपने अकाउंट के लिए सेट किया है उसकी जो लेंथ है वो मिनिमम एट कैरेक्टर की होनी चाहिए और अपने पासवर्ड में आपको स्पेशल कैरेक्टर और नंबर ज़रूर यूज करने हैं और ये पासवर्ड आपको याद होना चाहिए सो that future में आपको अकाउंट को एक्सेस करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और जो भी पासवर्ड आपने अपने अकाउंट के लिए सेट किया है सेम यही पासवर्ड आपको नीचे कंफर्म वाली फील्ड में टाइप करना है। अगर पासवर्ड मिसमैच होता है तो नीचे आपको एरर शो करेगा, आपको अगेन दोनों पासवर्ड सेम टाइप करने हैं। जैसे ही आपके दोनों पासवर्ड सेम टाइप कर लोगे उसके बाद नीचे आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पर। अपने पासवर्ड को एंटर करने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरह का मैसेज आता है, वेरीफाई योर फ़ोन नंबर। यहाँ पर आपको अपना एक फ़ोन नंबर एंटर करना होता है और मेक श्योर यहाँ पर आप वही वाला फ़ोन नंबर एंटर करें जो आप मोबाइल में यूज कर रहे हैं, या फिर वो फ़ोन नंबर एक्टिव होना चाहिए, आपके पास होना चाहिए, क्योंकि उस फ़ोन नंबर पर गूगल की तरफ से एक सिक्स डिजिट का वेरिफिकेशन कोड सेंड होगा, वो कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। सो हमने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो गूगल की तरफ से आपके मोबाइल पर एक कोड आता है और वो कोड आपको नीचे यहाँ पर एंटर करना है। कोड एंटर करने के बाद नीचे आपको क्लिक करना है वेरीफाई पर। सिक्स डिजिट के वेरिफिकेशन कोड को एंटर करने के बाद जैसे ही आप वेरीफाई पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और जो भी मोबाइल नंबर आपने वहां पर वेरिफिकेशन के लिए एंटर किया था वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। और इसके बाद नीचे आपके पास ऑप्शन आता है रिकवरी ईमेल एड्रेस का। यहाँ पर आपको एक रिकवरी ईमेल एड्रेस एंटर करना है। ये आपकी ऑप्शनल चॉइस है, आप इसको एंटर कर भी सकते हैं और नहीं भी, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप हमेशा यहाँ पर अपना रिकवरी मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस एंटर करके रखें, सो that in future अगर आपका पासवर्ड आप भूल जाते हैं आप, तो आप इन ऑप्शन के थ्रू अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। सो, नीचे यहाँ पर हमने अपना रिकवरी ईमेल एड्रेस एंटर कर दिया है और ये रिकवरी ईमेल एड्रेस आप किसी का भी एंटर कर सकते हैं, अपने फैमिली मेम्बर, अपने फ्रेंड, चाहे वो आपके भाई का ईमेल एड्रेस हो, चाहे आपका अपना हो, चाहे आपके फ्रेंड्स का हो। बट आपको ये मेक श्योर करना है ये ईमेल एड्रेस वो वाला ईमेल एड्रेस होना चाहिए जो बार बार चेंज ना होता हो। इन केस इन फ्यूचर आप अपने अकाउंट का पासवर्ड भूल जाते हैं तो उस रिकवरी ईमेल एड्रेस के थ्रू आप अपने अकाउंट को एक्सेस कर पाएंगे।
इसके बाद नीचे आपको अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एंटर करनी है और इसके बाद नीचे आपको अपना जो जेंडर है वो सेलेक्ट करना है। ये सारी चीज़ें एंटर करने के बाद आपको क्लिक करना है नीचे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके पास ऑप्शन आता है get more from your number. For example, अगर आप इसको यस करते हैं तो आप जो भी वीडियो कॉल है उसको रिसीव कर सकते हैं, मैसेज रिसीव कर सकते हैं और जो भी गूगल की सर्विसेज हैं उनको वन बाय वन ऐड कर सकते हैं। इस ऑप्शन को आप अपने सूटेबिलिटी के अकॉर्डिंग स्किप कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप करेंगे click yes I am in पर। फिलहाल हम इसको स्किप कर देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है गूगल की privacy and terms and condition की। इस पेज को आपको स्क्रॉल डाउन करना है और सबसे नीचे आपको क्लिक करना है I agree पर। I agree पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका अकाउंट यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो जाता है और आप रेडी हैं इस अकाउंट को यूज करने के लिए। आप अपने अकाउंट्स में यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं अगर आपको कोई चेंजेस करने हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ। स्टिल अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है रिगार्डिंग दिस वीडियो टॉपिक, तो आप हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं और साथ ही साथ आप अपना क्वेश्चन हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में भी पूछ सकते हैं। हाँ, आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thanks for watching, bye bye.